Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज की इस वीडियो में डिस्कस करेंगे कि जो आपका DAV CBT exam चल रहे हैं उसमें जो आपका एग्ज़ाम सिक्स्थ ऑफ मार्च को हुआ उसका पैटर्न कैसा था, उसमें कैसे कैसे क्वेश्चंस आए थे और वो जो क्वेश्चंस थे कौन से लेवल के थे और उनमें क्या क्या अपडेशंस थी इस बार। सॉरी मैं यहाँ डेट गलत बोल गया, फिफ्थ ऑफ मार्च। तो सबसे पहले अगर हम बात करें पीआरटी सोशल साइंस की, ये स्लॉट टू बिहार का था। इसमें जो क्वेश्चंस आए थे, पहले तो पेपर ए की बात करते हैं जिसमें आपका जनरल इंग्लिश और एप्टीट्यूड आया था, जिसमें अवेयरनेस आई थी, reasoning, blood relation, comparison, sentence correction, फिर मिरर इमेजेस आई थी, कोई शेप दे दी उसकी मिरर इमेज कैसे होगी, वाटर रिफ्लेक्शन, असर्शन, रीजनिंग भी आई थी। सो ये जो क्वेश्चंस हैं चेंजेस होते रहते हैं, ये नहीं कि जैसा पहले एसएसटी वाला पेपर गया वैसे ही पेपर आएंगे। उसके बाद कुछ टेंसेस के क्वेश्चन भी थे इसमें। फिर अगर आपका मेन सब्जेक्ट की बात करें, आपकी नेशनल यूथ के रिलेटेड क्वेश्चन थे, फिर गेम्स के रिलेटेड क्वेश्चन थे कि ये अवार्ड कौन सी गेम में दिया जाता है, नासिक के रिलेटेड कुछ क्वेश्चन थे, अरेबियन सी के रिलेटेड कुछ क्वेश्चन थे, फिर आपका जो नर्मदा रिवर है उसके रिलेटेड कुछ क्वेश्चन थे, एसएसटी में पेटा पेडागॉगी भी थी, उसके रिगार्डिंग भी क्वेश्चन थे। और ये जो आपका एसएसटी वाला सोशल साइंस वाला एग्ज़ाम था सीबीटी का, इसमें आपके सारे कंसेप्ट्स को कवर किया गया था, जैसे आपका ज्योग्राफी हो गया, देन हिस्ट्री, सिविक्स हो गया, देन पॉलिटिकल, इकोनॉमिक्स, और साथ में आपका जो इसमें एक बेसिक नॉलेज देखी जाती है स्टूडेंट की, कैंडिडेट की, वो सारा कुछ इसमें इंक्लूड था। और ये जो पेपर था, अगर तो आप यूजीसी नेट की प्रेपरेशन वगैरह कर रहे हैं तो उनके लिए ये पेपर इजी था, अदरवाइज़ पेपर ये मॉडरेट था। तो ये था हमारा पीआरटी सोशल साइंस का एग्ज़ाम जो आपका फिफ्थ ऑफ मार्च को हुआ, स्लॉट टू बिहार का। नेक्स्ट टीजीटी, अगर हम संस्कृत की बात करें, ये जो आपका पेपर था ये था नेट लेवल का, टफ था पेपर संस्कृत वालों का। इसमें साहित्य, महाभारत, रामायण, गीता, ये चार पांच प्रश्न आए थे इसके। उसके बाद जनरल इंग्लिश स्पेलिंग ठीक करने के लिए आई थी और एक दो क्वेश्चन है स्पेलिंग वगैरह के। और ये जो क्वेश्चंस का प्रॉपर प्रारूप था वो था आपका नेट लेवल का। सो ये तो आपका संस्कृत का हो गया। इसके बारे में मुझे ज़्यादा डिटेल नहीं मिली, लेकिन हाँ जिससे भी बात हुई उसने मुझे ये सारी चीज़ें बताई कि जो हमारे क्वेश्चंस थे ये स्कूल लेवल के नहीं थे, ये नेट लेवल के थे और पेपर हमारा ये जो था टफ था संस्कृत का।
तो उसके लिए आप आइडिया ले लीजिए जैसे मैं आपको बता रहा हूँ, और उसके अकॉर्डिंग आप एग्ज़ाम की तैयारी करिए, बिकॉज ये जो एग्ज़ाम आ रहे हैं टफ आ रहे हैं। और ये जो संस्कृत का सिलेबस था ये अप टू आपका था graduation, post graduation level TGT के लिए। सोशल साइंस का मैंने आपको बता ही दिया, ये दोनों में यूजीसी नेट लेवल के क्वेश्चंस भी आए थे। अगर आप उसके लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इजी होगा क्वेश्चंस को अटैम्प्ट करना। आगे चलते हैं टीजीटी म्यूज़िक की। इसका जो पेपर था बच्चों का काफ़ी अच्छा गया, इसको हम इजी बोल सकते हैं जिन्होंने प्रिपरेशन की है। इसमें धमार ताल की मात्रा थी, सप्तक कितने होते हैं ऐसे थे, रे धाम कोमल किस राग में लगता है, तिलवारा ताल की कितनी मात्रा है, यमन राग गाने का समय, मलकौंस राग का, ये ऐसे क्वेश्चन थे जो आपके एग्ज़ाम में आए थे। बाकी हम बात करें आ, इनका जो जनरल इंग्लिश एप्टीट्यूड था वो ऑल ओवर सेम था जैसे मैंने आपको बताया। क्वेश्चंस अलग थे लेकिन जो मैंने आपको टॉपिक्स बताए, रीजनिंग हो गया, ब्लड रिलेशन हो गया, कंपैरिजन हो गया, स्पेलिंग करेक्शन हो गया, एंटोनियम सिनोनियम हो गए। आपको एक सेंटेंस दे दिया है, उसको आपने बताना उसमें से कौन सी गलती है, और स्पेलिंग वगैरह उन्होंने इनकरेक्ट दिया, आपने बताना है कौन से स्पेलिंग उसमें से करेक्ट है। देन वाटर रिफ्लेक्शन वगैरह तो आपको मैंने बता ही दी है। तो ये था आपका म्यूज़िक का एग्ज़ाम। हाँ, म्यूज़िक में और भी चीज़ें थी। म्यूज़िक में आपका कंप्यूटर के भी एक दो क्वेश्चंस थे, और सब्जेक्ट ये म्यूज़िक का था वो ग्रेजुएशन लेवल तक पूछा गया था। तो ये हो गया हमारा PRT social science, TGT Sanskrit, TGT music. Now अब हम डिस्कस करते हैं पीआरटी लाइब्रेरियन, जिसका काफ़ी ज़्यादा बच्चों को डाउट्स हैं कि सर इसका सिलेबस कहाँ कहाँ से कैसे आता है, तो बताइए। तो इसमें जो आपका लेवल था थोड़ा हार्ड था, इसके क्वेश्चंस भी नेट लेवल के थे। अगर आप यूजीसी नेट की प्रेपरेशन वगैरह कर रहे हैं तो आपके लिए पेपर इजी था, अदरवाइज़ मॉडरेट था। इसमें आए थे इंटरनेशनल नेशनल रिलेटेड क्वेश्चंस आए थे, आईएलए हेडक्वार्टर्स आया था, फर्स्ट लाइब्रेरी कहाँ थी, ऐसे क्वेश्चंस आए थे। आईएसबीएन की थर्टीन डिजिट्स होते हैं तो इसके रिलेटेड पूछा गया था कितने डिजिट्स होते हैं। और कंप्यूटर मैनेजमेंट आया था, साइंटिफिक डाटा प्रोसेसिंग आया था, कंप्यूटर रिलेटेड आईटी रिलेटेड इसमें क्वेश्चन थे, जैसे कंप्यूटर के पार्ट्स उन्होंने पूछा कि ये कंप्यूटर का कौन सा पार्ट है, इनपुट है आउटपुट है, पार्ट्स की एग्जांपल दी थी। उसके बाद लाइब्रेरी डॉक्यूमेंट टाइप्स आए थे जिसमें conventional, non conventional, new document कौन सा इस बार ऐड किया गया है, long range, short range, basic library system पूछा गया था, और क्लासिफिकेशन ऑफ लाइब्रेरी। तो ये सारे क्वेश्चंस आए थे। जैसे मैंने आपको बताया फर्स्ट लाइब्रेरी कहाँ पर ओपन हुई थी, ऐसे क्वेश्चंस भी थे। तो ये था ऑल ओवर जो आपका फिफ्थ ऑफ मार्च को एग्ज़ाम हुआ है। इनकी शिफ्ट जो थी, इन सभी की जो शिफ्ट मैं आपको यहाँ बता रहा हूँ वो थी इन सभी की Evening shift. PRT social science, TGT Sanskrit, TGT music और पीआरटी लाइब्रेरियन। और जो आपका पीआरटी सोशल साइंस का था, ये सिर्फ बिहार में एग्ज़ाम हुआ है, जो ऑल ओवर अदर स्टेट्स का है वो आपका फोर्थ ऑफ मार्च को हो चुका था। अगर आपको ऐसी डेट शीट चाहिए कि आपका एग्ज़ाम कौन सा किस दिन है और टाइमिंग क्या है, आप हमें टेलीग्राम पर फॉलो करके या इंस्टा पर फॉलो करके मैसेज कर दीजिए। मैं आपको पूरा जो हमारे पास स्टडी मटेरियल है, स्टडी मटेरियल तो से आपके ऊपर कहाँ कहाँ से आएगा, आपने कहाँ कहाँ से प्रेपरेशन करनी है, तो वो सारा मैं आपको पर्टिकुलर लिंक में प्रोवाइड कर दूँगा। सो, अगर आपको लगता है कि आपने भी ये एग्ज़ाम जो दिया था उसमें ये क्वेश्चंस और आए थे जो आप और अच्छे से हम हमें बता सकते हैं, तो ज़रूर कमेंट सेक्शन में कमेंट करिएगा। सिलेबस का काफ़ी बच्चों का इशू आ रहा है, तो मैंने ऑलरेडी अपने यूट्यूब चैनल पर सिलेबस क्या रहेगा वीडियोस डाली हैं जो कि आपके लिए काफ़ी यूज़फुल रहेगी। पीजीटी का एग्ज़ाम काफ़ी टफ आ रहा है बिकॉज पीजीटी लेवल जो है वो तो यूजीसी नेट ही लेवल समझ लीजिए, बिकॉज कॉमन सी बात है कि अगर आपने हायर क्लासेस टीच करनी है तो उसके लिए सिलेबस भी थोड़ा वो उसके अकॉर्डिंग ही डालेंगे। बाकी टीजीटी और पीआरटी लेवल की बात करें, ये अप टू टेंथ लेवल का आ रहा है, लेकिन कुछ क्वेश्चंस ऐसे हैं जो आपको हायर लेवल के आ रहे हैं। जैसे मैंने संस्कृत का आपको बताया कि ये नेट लेवल के क्वेश्चंस थे जो जिस भी मेरी कैंडिडेट से बात हुई। तो फ्रेंड्स, अगर फर्स्ट टाइम यूट्यूब चैनल पर हमारे विजिट कर रहे हैं, ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और लेटेस्ट अपडेट्स के लिए हमारा टेलीग्राम ग्रुप चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा, सो that in future जो भी ऐसी लेटेस्ट अपडेट्स आएंगी उनका जो नोटिफिकेशन है वो आपको टाइमली मिलता है। So thank you friends watching this video and for your valuable time.